जुलाई में श्रिलंका के खिलाफ होने जा रही ODI और 2020 सीरीज के लिए भारतिय क्रिकेट टीम का एलान कर दिया गया है इस टीम में सिखर दवन को टीम का कप्तान नियुक्त किया गया है वहीं तेज गेंदवाज भूनेश्वर कुमार को कप्तान बनाया गया है एक युवाइ स्कॉर्ट बनाने पर जोड दिया गया है और कई ने खिलाडियों को मुका मिला है इस टीम में कई युवा और ने चेहरे देखने को मिलते हैं देवदत पेडिकल से लेकर रितुराज गाएकवाड तक कई ऐसे खिलाडियों को शामिल किया गया है जिनका आईपेल में शांदार प्रदोशन रहा इस टीम में बल्ले भाजी की जिम्मेदारी शिकर दवन, पृत्वी शो, देवदत पडिकल, रितुराज गाएकवाड, सूर्य कुमार यादव, इशान किशन, मनीश पांडे, संजु सेंसन के कंदों पर होने जा रही है वहीं गेंदबाजी का जिम्मा भूनेशर कुमार के साथ कुलदी प्यादव, चेतन सकारिया, नवदीप सेनी, दीपक चहर, वरुन चक्रवर्ती और युजवेंदर चहल पर है एक नजर में टीम काफी संतुली दिकाई पड़ रही है और आल राउंडर्स को भी काफी दरजिये दी गई है हार्दिक पंडिया का चोट के बाद फिर वापसी करना भी टीम के लिए अच्छे संकेत है वैसे इस पार ये भी दिल्चस्प है कि भारतिय टीम एक साथ दो सिरीज खेलने जा रही है एक तरफ पिराट की कप्तानी में इंग्लेंड में न्यूजिलेंड के खिलाफ ICC World Test Championship की त्यारी हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ शिखर के निर्तित्व में स्रिलंका दूर खेला जा रहा है ये एक ऐसी गटना है जो पहली बार होती दिख रही है भारतिय टीम के स्रिलंका दोरे की बात करें तो 13 से 25 जुलाई के बीच में पूरी स्रीज कराने की त्यारी है इसमें तीन ODI और 2020 मेंच करवाए जाएंगे एक तरफ 13, 16 और 18 जुलाई को वंडे मेंच होंगे वहीं 21, 23 और 25 जुलाई को 2020 मेंच खेले जाएंगे